नमस्कार दोस्तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसे मंदिर का दर्सन करवाने के लिए जा रहा हूँ जो पारशनात मंदिर के नाम से काफी परसीद है दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पे नीओ आए हैं तो पिलीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे जो भी नीए अपडेट हो तो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके दोस्तो मैं आप लोगों को बताते चलू पारशनात मंदिर एक ऐसा मंदिर है जो जैनियों के लिए 200 का सबसे बड़ा तीरतस्तल कहा जाता है और ऐसी मानिया आता है यहां से कई गुनी महराजों को जापती हुई है दोस्तों अगर बात की जाए पारशनात मंदिर की तो पारशनात मंदिर जार्खन के गृड़ी जिल्य में इस्तित है यह जार्खन का सबसे उचा परवत भी से कहा जाता है अगर इसकी उचाई की बात किया जाए तो इसकी उचाई लगबक 4500 फीट है और दूरी के हम बात करें तो इसकी दूरी लगबक 10 किलूमेटर पर इस्तित है अगर आप चाहते हैं पारशनात पाहाड का पैदली आत्रा करना तो मैं आप लोगों को एक समय बता देता हूं जो आप लोगों को 4-5 घंटा पारशनात पाहाड तक पहुचने में लग जाता है अगर नीचे उतरने की अगर हम बात करें तो नीचे उतरने में भी लगबक 3-4 घंटे लग जाते हैं तो दोस्तों आप यहां का भीव काफी रोमांचक भीव होता है और 4 तरफ खुबसूरत पहाड़ियां हैं और इनी पहाड़ों के बीच में बसा है पारशनात जी का मंद पहजूद हूँ और यह रहा पारशनात जी का मंदीर और आप देख सकते हैं पारशनात जी का मंदीर काफी खुबसूरत है और मैं अभी आप लोगों को पारशनात जी के मंदीर के करीब लेकर के चलने वाला हूं और पारशनात जी का दर्शन भी करवाने वाला हूं तो आ अगर आप लोगों ने अभी तक पारशना जी का दर्शन करने के लिए नहीं आया तो पिलीज एक बार आए और पारशना जी का दर्शन करें यह काफी घूपसूरत पहाड़ों के बीच में मंदीर बना हुआ है तो आप देख सकते हैं चारों तरफ किस तरफ से वादिया हैं चारों तरफ पहाड़ है घने पहाड़ है इन पहाड़ों के बीच में पारशना जी का मंदीर है तो अभी मैं आपको पारशना जी के दर्शन भी करवाने वाला हूँ तो आप हमारे साथ जूड़े रहेगा आप देख सकते हैं दोस्तों कि मैं आपको पारशना जी का सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो में आप लोगों के लिए लाता रहूं तब दर्शन करें